एपिसोड 4362। जब उनका सुपर गॉड स्पिरिट मोड चला गया, तो उनका शरीर उस अजीब और बुरी शक्ति से ढका हुआ था। इसने उन्हें अजीब बदलाव दिखाए। कोई बात नहीं, मैं जाकर देखूंगा कि क्या बर्फ जेड दुष्ट महिला जीन अंडा अभी भी है। मेरे जाने के बाद मैं शक्तियों को हटाने के लिए अपने सुपर गॉड स्पिरिट मोड का उपयोग करूंगा। वीर जानता था कि वह सुपर गॉड स्पिरिट मोड का उपयोग नहीं कर सकता, लेकिन अगर उनका सुपर गॉड स्पिरिट मोड काम करता है तो उन्हें राहत महसूस होगी। उसने बावा को उठाया और बर्फीले पहाड़ पर चला गया। चीजें वीर की कल्पना से भी बदतर थीं। तियान जिंग ने उससे झूठ नहीं बोला था। वह बर्फीले पहाड़ के जितना करीब था, उसका लिंग उतना ही छोटा होता गया। यह जल्द ही सोयाबीन बनने वाला था। वीर को थोड़ा अजीब लगा। अगर यह वैसा ही होता जैसा तियान जिंग ने कहा था, तो बर्फ के पहाड़ों के करीब जाने से उसका यिन और यांग उल्टा हो जाएगा। यदि वह वास्तव में एक महिला में बदल जाता है, तो वह निश्चित नहीं हो सकता है कि उसका सुपर गॉड स्पिरिट मोड पूरी तरह से ठीक हो सकता है। अपने सामने बर्फीले पहाड़ को देख वह हार मानने को तैयार नहीं था। वीर ने जल्दी से एक आईना बनाया। उसने आईने में देखा और देखा कि उसका चेहरा बहुत बदल गया है। उनका चेहरा, जो पहले बहुत तेज दिखता था, अब बहुत नर्म हो गया था। उसकी आंखें बड़ी थीं और उसकी पलकें लंबी थीं। उसका आदम का सेब बहुत छोटा हो गया था। यह मुश्किल से दिखाई दे रहा था। वीर हैरान रह गया। कोई रास्ता नहीं है कि मैं वास्तव में एक महिला में बदल रहा हूँ, है ना? उन्होंने फिर से अपने सुपर गॉड स्पिरिट मोड का इस्तेमाल किया। उन्होंने खराब शक्ति के निर्माण को मिटा दिया। इस बार उन्होंने महसूस किया कि उनके सुपर गॉड स्पिरिट मोड की सक्रियता बहुत धीमी थी। हालांकि वह अभी भी उस पर मौजूद अशुभ शक्तियों को मिटाने में सक्षम था, लेकिन परिवर्तन की गति पहले की तुलना में धीमी थी।
जब सुपर गॉड स्पिरिट मोड को हटा दिया गया, तो उनका शरीर बहुत तेजी से एक महिला बन गया। यहाँ तक मेरा सुपर गॉड स्पिरिट मोड भी प्रभावित है। अगर मैं इसे वापस नहीं कर सकता तो यह भयानक होगा। वीर हिचकिचाया। यह एक जीन दौड़ के लिए इतना बड़ा जोखिम लेने लायक नहीं था। यह आइस जेड दुष्ट महिला वैसे भी किस तरह की जीन दौड़ है? इसके निवास के आसपास का क्षेत्र इतना अजीब क्यों होगा? जोर से रोने के लिए यह पुरुषों को महिलाओं में बदल सकता है। क्या यह एक महिला को एक पुरुष में बदल देगा? वीर ने उस संभावना पर विचार किया। उसने अचानक सोचा, जादू में एक महिला शरीर है। अगर मैं उसके साथ मिल जाऊं, तो मेरा आधा शरीर एक महिला का शरीर बन जाएगा। क्या इससे मुझे उस अजीब शक्ति का विरोध करने में मदद मिलेगी? जैसा कि वीर सोच रहा था, उसने ब्रह्मांड के नियमों को तोड़ा। उन्होंने अपने सुपर गॉड स्पिरिट मोड का इस्तेमाल किया और अपने शरीर के साथ संयोजन करने के लिए स्पेल को बुलाया। जादू एक औरत है, है ना? वीर ने प्रार्थना की। तियानजिंग, जो बर्फीले पहाड़ पर चढ़ रहा था, ने वीर के चेहरे के बारे में सोचा और हंस पड़ा। वह कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो, वह इस जगह पर बेकार है। यह मैं अपना वादा नहीं निभा रहा हूँ। अगर उसे आइस जेड दुष्ट महिला नहीं मिलती है, तो यह मेरी गलती नहीं होगी। किसी कारण से, तियानजिंग ने वीर के चेहरे के भावों के बारे में सोचा। वह इतनी खुश थी कि वह लगभग गाना चाहती थी। वो देखने के लिए मुड़ी और देखा कि वीर ने पीछा नहीं किया था। तियानजिंग ने हंसते हुए कहा, बूढ़े नेता सही थे। इस जगह पर आदमी कितना भी ताकतवर क्यों न हो, उसका यहाँ होना व्यर्थ है। केवल शुद्ध महिलाएं ही इस पर्वत को पार कर सकती हैं और आइस जेड दुष्ट महिला का जीन अंडा प्राप्त कर सकती हैं। तियानजिंग ने वीर को पूरा सच नहीं बताया था। वह वहां अपने लिए आइस जेड दुष्ट महिला लेने गई थी। वह यह भी जानती थी कि जीन का अंडा कैसे प्राप्त किया जाता है।
जब जुआन मी जोंग और पुराने नेता कई कुलीनों के साथ वहां गए, तो कई बुरी चीजें हुई थीं। पुरुष महिलाओं में बदल गए, और अशुद्ध महिलाओं ने दाढ़ी बढ़ा दी। जैसे जैसे वे पुरुष बनते गए उनके शरीर बड़े होते गए। इतना ही नहीं था, उन्होंने जानवरों के क्रोध को उकसाया, जिसके परिणामस्वरूप और भी बुरी चीजें हो रही थीं। कई कुलीन मारे गए। भले ही उन्होंने उन जानवरों को पागल न किया हो, लेकिन बर्फीले पहाड़ पर जाने के बाद भी कई बुरे काम चल रहे थे। सभी कुलीनों में से केवल हुआन एमआई जोंग नेता ही पहाड़ की चोटी तक पहुंचने में सक्षम थे। वहां उसने आइस जेड दुष्ट महिला के जीन अंडे को देखा। अंत में, नेता ने आइस जेड दुष्ट महिला का जीन अंडा नहीं लिया। एक शुद्ध महिला होने के अलावा, यदि कोई आइस जेड दुष्ट महिला का जीन अंडा लेना चाहता है तो और भी आवश्यकताएं थीं। हालांकि नेता एक शुद्ध महिला थी, उसकी फिटनेस शरीर के अनुकूल नहीं थी। इस प्रकार, उसे जीन अंडा नहीं मिला। तियान जिंग के अकेले जीन एग लेने के लिए वहां जाने का कारण यह था कि वह जानती थी कि केवल वह ice jade evil lady gene egg ले पाएगी। अगर उसे पता नहीं होता कि वह अकेली नहीं जाती। पुराने नेता ने वापस जाकर लंबे समय तक इस पर शोध किया। अंत में, उन्हें पता चला कि आइस जेड दुष्ट महिला जीन अंडा लेने के लिए आपके पास एक चरम यिन और एक चरम यांग ठंडे शरीर का प्रकार होना चाहिए। उसके बाद, हर नेता ने केवल ऐसी शरीर वाली महिलाओं को उठाने के लिए लिया। उन्होंने तब से सुपर गॉड पल्स के फिर से दिखाने का इंतजार किया है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि यह दिन कभी आएगा। तियान जिंग ने सोचा कि उसकी किस्मत वास्तव में अच्छी थी। अतीत में, जुआन एमआई जोंग ने चरम यिन और चरम यांग शरीर वाले लोगों को उठाया। उनमें से कई महान थे। जब तक वे जीवित थे, सुपर गॉड स्पिरिट मोड नहीं दिखा। तियान जिंग के पास नौ यिन दुर्लभ नाड़ी वाला शरीर था। वह असाधारण रूप से प्रतिभाशाली और भयानक रूप से स्मार्ट थी। उसके ऊपर, आखिरी नेता वह था जिसने उसे उठाया। इसका मतलब था कि वह उत्तराधिकारी होगी। यही कारण था कि वह रहस्यों को जानती थी।